जोगी जंगम ते अति दुखिया, क्या गृही बैरागी, शुकाचार्य दुख ही के कारण गर्भ ही माया त्यागी। गर्भ में माया का त्याग करने वाले शुकदेव जी, उनके बारे में तो यहां तक कहा जाता है कि माता के गर्भ में वो बारह साल तक रहे, इसलिए कि माया कहीं मुझे पकड़ न ले। और जब वो निकले गर्भ से तो कहते हैं गर्भ से निकलते ही जंगल के लिए चल पड़े। शुकदेव जी के बारे में प्रसिद्धि है। और जब शुकदेव जी आगे आगे जा रहे हैं और उनके मोह में ग्रस्त पिता व्यास जी पीछे पीछे दौड़ रहे हैं, बेटा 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 कह के। शुकदेव जी जा रहे हैं सामने। एक ऐसा स्थान आया जहां एक तालाब था और उस तालाब में कुछ देव कन्याएं स्नान कर रही थी और किनारे से शुकदेव जी जा रहे हैं, अवधूत नग्न, और वो देव कन्याएं स्नान कर रही। उनके अंदर कोई भी लज्जा शर्म का भाव नहीं जगा। शुकदेव जी के निकल जाने के बाद थोड़ी देर में व्यास जी वहां पर आए। व्यास जी की तो बड़ी अवस्था थी, सफेद दाढ़ी हो गई थी। बेटा बेटा कहते हुए जा रहे। उनको आते देखकर वो देवकन्याएं शीघ्रातिशीघ्र तालाब से निकल गई और कपड़ों से अपने शरीर को ढांकने लगी। तो उनको ऐसा संकोच पाते हुए देखकर व्यास जी ने उनसे पूछा कि बेटियों, अभी अभी मेरा जवान बेटा इस रास्ते से गया, उसको जवान होते हुए भी और नग्न अवस्था में होते हुए भी तुम लोगों को कुछ शर्म नहीं आई? और मैं तो बूढ़ा आदमी हूं और मेरे जैसे बूढ़े को देखकर तुम इतनी शर्म कर रही हो।
तो उन देवकन्याओं में जो एक समझदार थी वो बोल पड़ी कि गुरुदेव, आप वृद्ध हैं, ये बात सही है, लेकिन आप अभी भी हमारे इस देह को देखते हैं, और जो आपका जवान बेटा निकल गया वो तो किसी को देख ही नहीं रहा था। तो जब वो किसी को देख ही नहीं रहा था तब हमें उसके प्रति शर्म करने की जरूरत क्या थी? किसी व्यक्ति को शर्म कब लगती है? जब उसे लगता है कि कोई मुझे देख रहा है। जब उसे पता हो कि कोई नहीं देख रहा है तब वो शर्म नहीं करता। बाथरूम में कौन शर्म करता है? जब बाथरूम बंद रहता है। लेकिन बाथरूम के खुले होने का डर हो तो तो, तो शर्म रहेगी आदमी को। सुखदेव जी जैसा पुत्र वेदव्यास जी ने जब प्राप्त किया तो वेदव्यास जी का पितृत्व धन्य हो गया। ऐसा कोई पुत्र जिस खानदान में जन्म लेता है उस वंश को वह धन्य कर देता है। इसलिए माता पिता दोनों को यह सोचना चाहिए कि हमारे वंश में कोई ऐसा जन्म ले जो हमारे मातृत्व पितृत्व को तो धन्य करे ही, लेकिन साथ ही साथ हमारे एकोत्तर शत वंश का उद्धार कर दे। और जिस परिवार में ऐसा हंस कोई जन्म लेता है वह माता पिता के साथ अगले पिछले सबई उबारा, सबका 101 वंशजों का उद्धार कर देता है। इसलिए वो धन्य है जो वंश उसके साथ जुड़ जाता है। इस बात को धर्मदास जी ने सुना और उसके बाद धर्मदास जी ने सदगुरु से ये बात कही, हे सदगुरुदेव, आपके मुखारविंद से मैंने उस हंस के परम सुख को सुना।
उस हंस को उस परम पद के प्राप्त करने वाले महापुरुष को, उसके उत्तम सुख को आप जरा विस्तार से कहिए, क्योंकि आपकी जो वाणी है ये वास्तव में श्रुति के सार के समान है। सबके सार रूप आप बात कर रहे हैं और आपके इस सार वचन को सुनने के बाद कोई भी व्यक्ति जो विषयों में आसक्त है, ऐसा व्यक्ति भी विषयों का त्याग करके इस ज्ञान में अपने आप को और गहरा उतारने के लिए तैयार करेगा। तो आप जो उपदेश दे रहे हैं वह उन सबके कार्य में आएगा। इसलिए गुरुदेव, आप विस्तार के साथ सबके हित के लिए ये तत्व हमें बताइए। संसार में गुरुजन जो उपदेश करते हैं, जो समझाते हैं, वो संपूर्ण विश्व का भला हो, यह उनका हेतु होता है। उन विभूतियों ने इस संसार के लिए जो कुछ प्रदान किया है, ये संसार वास्तव में उसके मूल्य के रूप में कुछ भी नहीं दे सकता। इसीलिए तो Kabir Saheb की वाणी में आता है, सत्य नाम के पटतरे देवे को कछु नाहि, काले गुरु संतोष ये हौस रही मन माए। આપણે ગુરુને શું આપીએ કે જેનાથી ગુરુદેવ રાજી થઈ જાય? આપણી પાસે છે શું? એમ તો શિષ્ય પાસેથી ગુરુને કંઈ જોઈતું નથી. शिष्य के पास से गुरु कुछ चाहता ही नहीं। इसीलिए Kabir Saheb ने कहा है ना, शिष्य को ऐसा चाहिए गुरु को सब कुछ दे, और गुरु को ऐसा चाहिए शिष्य का कछु न ले। गुरु को शिष्य का कुछ नहीं चाहिए और शिष्य अपना सब कुछ गुरु को देता है, और सब कुछ देने के बावजूद भी शिष्य को संतोष नहीं हो पाता कि मैंने कुछ गुरु को दिया है, संतोष नहीं हो पाता।
इसीलिए शिष्य अपने आप के गुरु दक्षिणा के दान को अधूरा महसूस करता है। राम के वंश में एक बार ऐसी घटना घटित हुई। भगवान राम के पूर्वजों में एक राजा थे, राजा रघु, जिनके नाम पर भगवान राम का वंश, ये राम वंश नहीं कहा जाता, लेकिन क्या कहलाता है? रघुवंश कहलाता है। क्योंकि उस वंश में रघु बड़े श्रेष्ठ सम्राट हो गए। उनके साथ जुड़ा हुआ यह प्रसंग है। राजा रघु के दरबार में एक ऋषि पुत्र आया, जिसका नाम था कौत्स। और कौत्स यह वरतंतु नाम के ऋषि का शिष्य था। कौत्स ने ऋषि वरतंतु के पास में रह के चौदह विद्याएँ प्राप्त की थी। चौदह विद्याओं को प्राप्त करने के बाद जब guru ने कहा कि शिष्य वत्स, अब तुमने संपूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लिया है, तुम चाहो तो गृहस्थाश्रम में प्रवेश करने के लिए विदा ले सकते हो। तब वत्स कौत्स ने पिता तुल्य guru से कहा कि गुरुदेव, आप कुछ मुझसे guru दक्षिणा लीजिए, मैं आपको क्या guru दक्षिणा दूँ? तो guru ने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, तुमने जो यहाँ रहते हुए सेवा की है उस सेवा को मैं guru दक्षिणा तरीके स्वीकार कर लेता हूँ, वो तुम्हारी guru दक्षिणा। कौत्स कहता है नहीं गुरुदेव, वो सेवा करना तो मेरा फर्ज था, आपको कुछ न कुछ guru दक्षिणा तो लेनी ही चाहिए। आप कहिए मैं guru दक्षिणा आपको दूँगा, क्योंकि मेरा फर्ज ये भी बनता है कि आपने जो ज्ञान मुझे दिया है उसके बदले में मुझे guru दक्षिणा देनी चाहिए। guru ने वारंवार कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, तुमसे guru दक्षिणा की कोई अपेक्षा नहीं है। लेकिन कौत्स ने हठ पकड़ लिया, कहा कि नहीं गुरुदेव, आपको तो लेना ही पड़ेगा, मैं आपको guru दक्षिणा दिए बगैर नहीं जाऊँगा।
तब जब कभी व्यक्ति कोई हठ पकड़ लेता है, तब गुरुदेव को भी लगा कि ये बहुत हठ पकड़ा है। तो गुरुदेव ने कहा कि तुम देना ही चाहते हो। उनको थोड़ा क्रोध आया कि तुम गुरुदक्षिणा देना ही चाहते हो, तो तुम जानते हो जो ज्ञान तुमने मुझसे सीखा है उसकी कीमत क्या है। तुमने मुझसे चौदह विद्याएँ सीखी है, इसलिए मैं चाहूँगा कि तुम चौदह करोड़ सुवर्ण मुद्राएँ गुरु दक्षिणा के रूप में दो। चौदह करोड़ सुवर्ण मुद्राएँ। अब यह कौत्स तो ऋषि के आश्रम में रह के पड़ा हुआ था, वह चौदह करोड़ सुवर्ण मुद्रा का नाम सुनकर विचलित नहीं हुआ, क्योंकि उसको इतनी निष्ठा थी, उतना विश्वास था कि मैं चौदह करोड़ भी लाकर गुरु चरणों में अर्पित करूँगा। गुरुदेव से प्रार्थना करके, नमस्कार करके कहने लगा कि गुरुदेव, मैं चौदह करोड़ सुवर्ण मुद्राएँ लेके आता हूँ, आप मुझे थोड़ा समय प्रदान करें। guru को वंदन करके कौत्स निकल पड़ा और विचार करने लगा कि अब ये चौदह करोड़ सुवर्ण मुद्रा देगा तो कौन। उस समय उसको ख्याल आया कि इस धरती पर सबसे बड़ा राजा और बड़ा दानी है, वह है राजा रघु, उसी के पास जाना चाहिए।